तमिलनाडु के सलेम जिले में दो बसों के एक्सीडेंट का एक वीडियो सामने आया है। घटना में 30 लोगों के घायल होने की खबर है और इनका अलग अलग अस्पतालों में इलाज चल रहा है। ये सड़क दुर्घटना 17 मई की बताई जा रही है। दो बसों की टक्कर का वीडियो बस के अंदर लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गया है। एक्सीडेंट होने के बाद ये वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो काफी भयानक है। वीडियो में दिख रहा है कि बसों की टक्कर के बाद कैसे बस चालक दूर जा गिरा।
जानकारी के मुताबिक ये टक्कर बस की गलत लेन में आने से हुई है। टक्कर इतनी जोरदार थी कि बस में बैठे कई लोग विंड स्क्रीन पर आ गिरे तो वही ड्राइवर अपनी अपोजिट साइड में विंड स्क्रीन पर जा गिरता है। वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि ड्राइवर को सिर में चोट आती है और वो अपना सिर पकड़कर बैठ जाता है। वीडियो में देखा जा रहा है कि बस सवार अपनी लेन में आराम से गाड़ी चला रहा था, लेकिन सामने से एक बस गलत लेन में आकर जोरदार टक्कर मारती है। बस का ड्राइवर, कंडक्टर और एक अन्य यात्री तेजी से आकर बस के विंडशील्ड से टकराता है, जिससे शीशा टूट जाता है और ड्राइवर के सिर में भी कांच का टुकड़ा घुस जाता है, जिसे वे हटाते हुए नजर आ रहे हैं। जानकारी के अनुसार पीछे बैठे कई और लोग भी इसमें घायल हुए हैं।
बॉस ने मीटिंग बुलाई।
क्या यार, आदमी की तकलीफ को तो समझो। बार बार उठो बैठो उठो बैठो।
जनाब, तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है।
बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। अभ्युदय पाइल्स लेजर हॉस्पिटल, लोहार समाज भवन के पीछे, महापुष्प सोसाइटी, शताब्दी नगर चौक से मनीष नगर रोड, नागपुर। कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com।